हेलो एवरीवन, आज मैं बिल्कुल ही crispy सा snacks लेकर आई हूँ, जिसे बनाना ही बिल्कुल आसान है और इसे आप सभी पसंद करेंगे, बहुत पसंद आएगा। इसे आप स्टोर करके महीनों भर रख सकते हैं, ये बिल्कुल crispy बना रहेगा, बहुत ही crispy एंड क्रंची बना रहता है। अगर आप फ्रेंच फ्राई खाना पसंद करते हैं तो मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि फ्रेंच फ्राई से ज़्यादा ये टेस्टी बनकर तैयार होता है। आप सभी को काफ़ी ये पसंद आएगा, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगा। इसके लिए क्या करना है कि सबसे बड़ा जो आलू होता है ना, मतलब बहुत बड़ा बड़ा आलू आपको ले लेना है। यहाँ मैं तीन आलू का बनाने वाली हूँ, तो मैंने बड़ा बड़ा आलू ले लिया है। ये देखिए, इस तरह से आपको बड़ा बड़ा आलू लेना है। छोटा आलू लीजिएगा तो छोटा छोटा बनेगा, देखने में काफ़ी बढ़िया होता है अगर आप बड़ा आलू लेते हैं तो। तो इस तरह से आपको छील लेना है, इसका छिलका निकाल लेना है और आलू को पानी में डुबो कर ही रखिएगा, वरना आलू काला पड़ जाएगा। और इस तरह से आपको Chips जैसा काट लेना है, ठीक है। और काटने के बाद भी आपको डायरेक्ट पानी में ही रखना है, मतलब काटते जाना है पानी में ही, पानी से बिल्कुल हटाना नहीं है। अगर आप हटा दीजिएगा तो काला पड़ जाएगा। और दो से तीन बार इसे खूब बढ़िया से पानी से धो लेना है ताकि इसका स्टार्च निकल जाए। अगर इसका स्टार्च आप नहीं निकालेंगे अच्छी तरह से तो आपका आलू जो है वो बनने के बाद snacks काला पड़ जाएगा। अच्छी तरह से धो लीजिएगा और कॉटन कपड़ा पे यानी सूती के कपड़ा पे इस तरह से आपको रख देना है। फैलाना नहीं है, आप सिर्फ रख दीजिएगा, काफ़ी है, क्योंकि सुखाना नहीं होता है, इसका जो पानी है उसे सुखाते नहीं है, ठीक है। जो एक्सेस पानी है बस वो निकल जाएगा कपड़े पे रखने के बाद। इस तरह से आप प्लेट पे रख लीजिएगा। मैं यहाँ पे रख रही हूँ आलू को और इस तरह से आप अलग-अलग आलू को रख लीजिएगा और अलग-अलग लाइन से रखिए, जैसे भी आपको पसंद है उस तरह से रख लीजिएगा। तो नीचे में बड़ा-बड़ा आलू रखिएगा, ठीक है। ये बड़ा-बड़ा आलू का टुकड़ा है जो हमने Chips काटा था, वो बड़ा-बड़ा आलू है, तो नीचे में बड़ा-बड़ा रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है कॉर्नफ्लोर, यानी कि जिसे कॉर्न स्टार्च भी कहते हैं। आपको मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा, मतलब मिल जाएगा। तो चाय छन्नी की सहायता से इस तरह से आप इसके ऊपर से स्प्रिंकल कर दीजिएगा और ज़्यादा मत कीजिएगा, हल्का हल्का भी कीजिएगा तो काम चल जाएगा। और इसके ऊपर से फिर इससे छोटा-छोटा आलू चिपकाएंगे। नीचे का जो आलू है उसे थोड़ा छोटा रखिएगा और ऊपर से हल्का सा नीचे रखिएगा। देखिए नीचे खिसकाते हुए मैंने रखा है। और इसके ऊपर से फिर से कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट को इस तरह से स्प्रिंकल कर दीजिएगा। अब काफ़ी बढ़िया से मैंने स्प्रिंकल कर दिया है और अब आलू को इस तरह से Chips को फोल्ड करना है। काफ़ी बढ़िया से टाइट बिल्कुल एकदम फोल्ड कर लीजिएगा। और किसी भी स्टिक की सहायता से, जैसे मैंने यहाँ तो टूथपिक लिया है और टूथपिक के सहायता से यहाँ पे इसके अंदर से मैंने होल करके इसको स्टिक कर दिया है ताकि ये जो हमारा रोल जो है हमारा आलू का वो हटे नहीं। तो इसी तरह से सब आलू को रोल करते जाएंगे और सभी में स्टिक लगाकर अच्छी तरह से इसे टाइट कर लेंगे।
तो यहाँ पे सभी को मैंने टूथपिक लगा दिया है सभी Potatoes में, आलू में। और इसके ऊपर से दोबारा से मैंने दो चम्मच लिया है चाय छन्नी में कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट, और उसे फिर से स्प्रिंकल करेंगे और इस तरह से आपको मिला लेना है। काफ़ी बढ़िया से मिला लीजिएगा। ध्यान दीजिएगा इसमें पानी का मात्रा बिल्कुल ही नहीं रहना चाहिए। आलू में जितना पानी है वही पानी इसे सोख लेता है, तो एक्स्ट्रा पानी देने का ज़रूरत नहीं होता है। और शुरू शुरू में बिल्कुल ही तेज़ गर्म आंच पे रिफाइंड ऑयल में तल लीजिएगा, सरसों तेल में मत तलिएगा, डालडा या तो रिफाइंड ऑयल में तलिएगा। और शुरू शुरू में बिल्कुल तेज़ रहना चाहिए और थोड़ी देर बाद इसे चलाइएगा, डालने के बाद तुरंत मत चलाइएगा। और जब आधा पक जाए तो बिल्कुल धीमी आंच पे आपको खूब अच्छे से crispy होने तक पका लेना है। अगर आप धीमा आंच पे, बिल्कुल धीमे धीमे आंच पे अगर आप इसे फ्राई नहीं करते हैं तो आपका जो potato snacks है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। और अगर आप इसे धीमे धीमे आंच पे बहुत ही अच्छे से crispy करते हैं, मतलब पकाते हैं, तो बहुत अच्छा crispy और क्रंची बनकर तैयार होता है। यहाँ पे ध्यान देने बात, मेन इंपॉर्टेंट बात यही है कि लास्ट में आपको धीमी धीमी आंच पे आपको काफ़ी बढ़िया से crispy होने तक तल लेना है। तेज़ आंच पे नहीं तलिएगा वरना सॉफ्ट हो जाएगा। सभी को अच्छी तरह से मैंने तल लिया है और इस तरह से स्टिक्स सारा टूथपिक जो है सभी को निकाल देंगे। तलने के बाद थोड़ा सा हल्का सा इसे राउंड कर दीजिएगा, काफ़ी बढ़िया से ये निकल जाएगा। ये इतना crispy होता है कि निकालते निकालते तो कई snacks ऐसे हैं जो टूट भी जाते हैं। तो इस तरह से आपको निकाल देना है। आप चाहें तो बिना निकाले हुए इस स्टिक्स को पकड़ के भी खा सकते हैं। तो देखिए कितना crispy ये बनकर तैयार हुआ है। इसकी आवाज़ों से आपको पता चल जाएगा। देखिए इस तरह से सुन सकते हैं आप। अब क्या करना है कि इसके जब हमने तल लिया है तो इसके ऊपर से क्या करेंगे कि थोड़ा सा बटर डालेंगे। तो मेरा जो snacks है बिल्कुल कम है तो मैंने बटर डाल दिया है। तो इस तरह से आप थोड़ा सा बटर डाल लीजिएगा, काफ़ी बढ़िया सा फ्लेवर आता है। जैसे आप अनियन Chips खाते हैं उस तरह से आपको फ्लेवर आएगा। यहाँ पे मैंने डाला है पुदीने का पत्ता, सुखाया हुआ पुदीने का पत्ता है, ड्राई है। मैंने इसे सुखा कर इसे क्रश करके डाल दिया है। बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे, अधिक मात्रा में नहीं डालेंगे। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाला है इटालियन सीजनिंग। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप बिना इटालियन सीजनिंग का भी खा सकते हैं, बना सकते हैं। मेरे पास था पहले से तो मैंने डाल दिया। बिल्कुल थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे और इस तरह से आप मिलाएंगे तो काफ़ी बढ़िया से ये मिल जाएगा। और अब आप इसकी आवाज़ें सुनिए, तो देखा आपने कितना crispy क्रंची बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह से आप अपने घरों में बनाइए और अपने मेहमानों को ज़रूर खिलाइएगा और वो पूछेंगे तो ज़रूर कि आपने किस तरह से इस तरह से बनाया है। तो नए तरीके का snacks आप सभी को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो आपने सुना कितना crispy ये बनकर तैयार हुआ है। ये recipe फ्रेंच फ्राई से ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है, बहुत ही crispy बनकर तैयार होता है। ये अगर आपने बना लिया ना तो आपके घरों में ना बच्चे काफ़ी पसंद करेंगे और आपको भी काफ़ी पसंद आएगा। और काफ़ी कम खर्च में बहुत सारी snacks बनकर तैयार भी हो जाती है। तो मेरी यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.